हेलो स्टूडेंट्स, मैं ये वीडियो बनाता हूँ। मैंने डिजिटल electronics के वीडियो बनाए और उसके बाद फिर मैंने आईओटी से रिलेटेड वीडियो अपलोड किए और अब मैं analog electronics से रिलेटेड आपके लिए लेक्चर बना रहा हूँ। मैं कोई प्रोफेशनल यूट्यूबर नहीं हूँ, ना मेरे पास ऐसी कोई टेक्नोलॉजी वीडियोग्राफी की या ऑडियो सिस्टम्स की ऐसी कि मैं उसको उस तरीके से इतना अट्रैक्टिव बना पाऊँ कि आपको वहाँ पे डिफरेंट टाइप के ग्राफिक्स दिखें या डिफरेंट टाइप के ऑडियो के ऑप्शंस दिखें, ऐसा कुछ नहीं है। मेरा सोल पर्पज़ ये है कि जो मेरे लेक्चर्स हैं वो मेरे स्टूडेंट्स तक पहुँचें, ठीक है। तो इसी की तरफ मेरा मेन मोटिव मेन मोटिव यही है कि स्टूडेंट्स तक मेरे लेक्चर प्रॉपरली पहुँचे और इस तरीके से पहुँचे वो उसको अच्छे से समझ सकें। इससे ज़्यादा मेरा कोई मोटिव नहीं है, ना ही मेरा ये है कि मुझे इससे कोई अर्निंग करनी है या कुछ इस टाइप का कोई पर्पज़ नहीं है। तो लेकिन साथ में मैं ये ज़रूर कहता हूँ कि जो मैं लेक्चर बना रहा हूँ, मैं चाहता हूँ इससे ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स इससे बेनिफिट ले पाएँ। और आप लोग जो इसको सुन रहे हैं, देख रहे हैं, मैं आप लोगों से भी चाहता हूँ कि आप अपने फ्रेंड्स को, यदि आप इसको लाइक करते हैं, लेक्चर्स को लाइक करते हैं, अपने फ्रेंड्स को ज़रूर रिकमेंड करें। मैं ये मानता हूँ कि जितना आप नॉलेज को शेयर करेंगे उतना अच्छा होता है। नॉलेज को शेयर करना बहुत अच्छी चीज़ है। इसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, सो that वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे। अपने हमारे लास्ट लेक्चर में हमने Clippers स्टार्ट किया था और Clippers के अंदर दो टाइप के क्लिपर मैंने आपको बताए थे, मेनली सीरीज़ क्लिपर और Shunt Clippers. सीरीज़ क्लिपर हमने लास्ट लेक्चर में, प्रीवियस लेक्चर में कंप्लीट कर लिया था और अब हम शुरू कर रहे हैं shunt clippers. Shunt clippers shunt clippers के अंदर जैसा कि हम सीरीज़ क्लिपर में देखा, जो लोड होता है उसके पैरेलल के, उसकी सीरीज़ के अंदर डायोड लगा होता है। लोड के सीरीज़ में आप देखेंगे तो वहाँ आप प्रीवियस लेक्चर देख लेना, लोड के सीरीज़ में डायोड लगा होता है। जबकि हम यहाँ बात करेंगे तो जो लोड होता है, लोड रेजिस्टेंस होता है, उसके पैरेलल में डायोड लगा होगा।
यदि लोड रेजिस्टेंस ना भी लगा हो तो हम उन दो पॉइंट को कंसिडर करते हैं जिसके अक्रॉस आउटपुट वोल्टेज ली जाती है। यदि लोड ना भी कनेक्ट कर रखा हो तो भी अंडरस्टूड होता है कि जिन दो पॉइंट्स के अक्रॉस आउटपुट कनेक्ट की जाती है या आउटपुट मेजर की जाती है, उनको हम आउटपुट पॉइंट्स मानते हैं, उनको हम ये मानते हैं कि यहाँ लोड कनेक्ट किया हुआ है। अब देखिए Shunt Clippers अगेन आगे दो टाइप के होते हैं, मैंने आपको पहले भी बताया था, Positive, Positive और नेगेटिव एंड नेगेटिव। ठीक है, Positive होते हैं और नेगेटिव होते हैं। अब positive shunt clipper, negative shunt clipper को हम साथ साथ करेंगे तो सबसे पहले हम Positive Shunt, सॉरी, सबसे पहले हम नेगेटिव लेते हैं, नेगेटिव Shunt Clippers. तो यहाँ मैं लिखता हूँ नेगेटिव Shunt Clippers, Clippers, ठीक है, नेगेटिव Shunt क्लिपर ले रहे हैं। नेगेटिव Shunt क्लिपर का मतलब ये है कि जो नेगेटिव पार्ट को क्लिप कर देता है, negative part of the waveform उसको क्लिप कर देता है, that, that is called negative shunt clipper. ठीक है, जब मैं इसका स्ट्रक्चर बनाऊंगा तो थोड़ा सा आपको डिफरेंस देखने में मिलेगा जो हमने सीरीज Clippers वो बनाए थे और जो हम Shunt क्लिपर बना रहे हैं उनमें डिफरेंस देखने को मिलेगा, आपको क्लियर डिफरेंस देखने में मिलेगा। और वो डिफरेंस क्या है, देखिए स्ट्रक्चर वाइज भी वर्किंग वाइज भी आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा। देखिए ये मैंने थोड़ा डायग्राम बनाया है नेगेटिव Shunt क्लिपर का, और यहाँ ये इनपुट सिग्नल है जो हम यहाँ अप्लाई करने वाले हैं, वो जैसे पहले हमने डिस्कस किया था वैसे ही करेंगे। और यहाँ ये आउटपुट टर्मिनल है जिसके अक्रॉस हम आउटपुट ले रहे हैं। इस यहाँ मैं एक रेजिस्टेंस कनेक्ट कर देता हूँ, इसको मैं आर एल बोलता हूँ, और यहाँ एक रेजिस्टेंस है जिसको मैं आर बोलता हूँ। ठीक है, या इसको हम आर एस बोल लेते हैं और इसको आर एल या सिंपली इसको आर भी लिख देंगे, that is sufficient. इसको मैं आर लिख देता हूँ। आर एस का मतलब क्या है, ये जो आर एस है ये सीरीज में रेजिस्टेंस लगाया जाता है just for the safety of this diode, diode की सेफ्टी के लिए, डायोड से एक्सेस करंट ना फ्लो करे उसके लिए लगाते हैं इसको। ठीक है, तो अब देखिए ये डायोड लगाया है आपने और यहाँ एक रेजिस्टेंस लगा दिया, ये लोड रेजिस्टेंस है, ठीक है, ये this is the load resistance, ये लोड रेजिस्टेंस है और यहाँ पर ये है, ये सीरीज रेजिस्टेंस है। इस सीरीज रेजिस्टेंस का काम ये है कि सिर्फ इसको सेफ्टी देना, एक्सेस करंट ना प्रोवाइड फ्लो करे इसमें, इसलिए इसको सेफ्टी के लिए लगाते हैं बस। कोशिश की जाती है डायोड को जब भी हम सप्लाई देते हैं तो विदाउट रेजिस्टेंस उसको नहीं देते, अदरवाइज शॉर्ट सर्किट पाथ बन जाता है और एक्सेस करंट में फ्लो थ्रू द डायोड. और जब डायोड फॉरवर्ड बायस होगा सपोज करो, उस टाइम यदि ये रेजिस्टेंस ना होगा तो ये पाथ फॉलो करेगा। ये पाथ फॉलो करते क्या है, यदि मैं इसको रेजिस्टेंस को, इसके इंटरनल इम्पिडेंस को जीरो मान लेता हूँ तो यहाँ पर there will be infinite current, ठीक है। वैसे जीरो होता नहीं है, लेकिन स्टिल हम कोशिश करते हैं कि उसमें डायरेक्ट वोल्टेज सप्लाई या डायरेक्ट करंट फ्लो ना करे, उसके अंदर जो करंट फ्लो करे वो किसी रेजिस्टेंस बीच में कोई पाथ में हो, तो वो ज़रूरी होता है। चलो ये <clears throat> चीज़ तो हुई। अब देखिए, जब आप सीरीज़ की बात करते थे और अब Shunt की बात करें, मेन डिफरेंस कहाँ आया वर्किंग में? मेन डिफरेंस देखिए, बड़ा इंटरेस्टिंग चीज़ है। जब मैं Positive साइकिल की बात करता हूँ तो यहाँ ये प्लस है, यहाँ ये माइनस है, ठीक है। It means positive cycle की बात कर रहे हैं। Positive साइकिल के अंदर क्या होगा, ये करंट ये कंडक्ट नहीं करेगा, ये रिवर्स बायस में है, ये कंडक्ट नहीं करेगा, ये रिवर्स बायस में है। और कंडक्ट कहाँ से होगा, कंडक्ट यहाँ से, यहाँ से करंट फ्लो करेगा। करंट कहाँ से फ्लो करेगा, यहाँ से। यहाँ से करंट नहीं जाएगा because this is in reverse bias. Reverse bias में यहाँ से नहीं जाएगा, लो क्रॉस कर दिया रिवर्स बायस में, this is open circuit. तो करंट कहाँ से फ्लो करेगा, यहाँ से। अब याद कीजिए आप कि जब हमने सीरीज क्लिपर किए थे उस टाइम यदि आ, आपका डायोड रिवर्स बायस में था, यदि आपका डायोड कंडक्ट नहीं कर रहा था तो आपके आउटपुट में वोल्टेज नहीं आ रही थी कुछ भी, आउटपुट में कोई करंट नहीं फ्लो कर रहा था। लेकिन यहाँ उल्टा है, यदि डायोड कंडक्ट नहीं कर रहा तो आपको आउटपुट मिलेगी, ठीक है। तो क्या होगा, यदि मैं इसकी वेव फॉर्म ड्रॉ करूँ तो कुछ क्या होगी, देखिए मैंने वेव फॉर्म ड्रॉ की है और ये वेव फॉर्म वो है जो इनपुट में जा रही है, और यहाँ ये जो लेवल है ये है वी लेवल, ठीक है, ये वी लेवल है, और ये जो लेवल है वो वी एम है। V M means maximum peak value, और ये जो लेवल है this is minus, this is minus of V M, ठीक है। ये जो वी लेवल है इसकी हमें आगे ज़रूरत पड़ेगी, अभी ज़रूरत नहीं है, यहाँ इस जगह हमें रिक्वायरमेंट नहीं है, तो नेक्स्ट जब करेंगे, केस करेंगे तब ज़रूरत पड़ेगी, अभी ज़रूरत नहीं है। ये मैंने मार्किंग पहले ही कर ली। अब देखिए Positive half cycle जब आएगा तो ये कंडक्ट नहीं कर रहा, ये कंडक्ट कर, ये रेजिस्टेंस है, ये कंडक्ट नहीं करेगा, it will work as short open circuit, sorry open circuit. तो करंट यहाँ से फ्लो नहीं करेगा, करंट यहाँ से फ्लो करेगा। It means आपको आउटपुट में वोल्टेज मिलेगी, आउटपुट में वोल्टेज मिलेगी, it means out आपको half cycle, positive half cycle मिलेगा। Positive हाफ साइकिल मिल गया आपको। नेगेटिव हाफ साइकिल होगा तब क्या होगा, देखिए Positive हाफ साइकिल तो आपको आउटपुट में मिल गया। यहाँ देखिए ये जो वोल्टेज है this is V M, जो हमने लिखा था कि ये होनी चाहिए, ठीक है। ये मैंने इसके लिए बनाया था, ये ऊपर वाला डायग्राम अलग है, ये ये अलग है। अब देखिए जब नेगेटिव हाफ साइकिल होगा तब क्या होगा, यहाँ पर Positive आ जाएगा और यहाँ पर negative. Negative half cycle, negative half cycle होगा तब क्या होगा, ये कंडक्ट करेगा क्योंकि ये फॉरवर्ड बायस में होगा, ठीक है। उस टाइम क्या होगा, ये कंडक्ट करेगा because this is in forward bias now. अब ये कंडक्ट करेगा, मैंने कहा था हम आइडियल डायोड लेके चल रहे हैं, आइडियल डायोड से ही समझ आएगा आपको, बाकी चीज़ें मैं आपको बता दूंगा कि आइडियल ना हो तो क्या होगा। ये आइडियल डायोड आपका कंसिडर कर रहे हैं, ये कंडक्ट फॉरवर्ड बायस में होगा तो 100% कंडक्ट करेगा, रिवर्स बायस में होगा तो इनफाइनाइट इंपिडेंस शो करेगा। तो ये कंडक्ट करेगा, it means ये जीरो इंपिडेंस पाथ फॉलो करेगा। और आप जानते हैं, आपको मैंने पहले भी बताया, किसी रेजिस्टेंस के पैरेलल में यदि जीरो इंपिडेंस पाथ या शॉर्ट सर्किट पाथ हो तो क्या होगा, <clears throat> इसके अंदर करंट फ्लो नहीं करेगा, सारा करंट कहाँ से जाएगा, शॉर्ट सर्किट पाथ से जाएगा। तो current will flow from this path, और यहाँ पर जो करंट है इसके अंदर जो करंट है वो फ्लो नहीं करेगा अब, ठीक है, इसमें यहाँ करंट फ्लो नहीं करेगा, जो सारा करंट है वो डायोड के थ्रू जाएगा, diode short circuit path provide कर रहा है और करंट इसके थ्रू नहीं जाएगा क्योंकि शॉर्ट सर्किट पाथ उसको यहाँ से मिल रहा है। यहाँ करंट फ्लो क्यों नहीं करेगा, क्योंकि this short circuit circuit path and this resistance, these both are in parallel shunt, और Shunt में यदि कुछ ऐसा हो तो करंट यहाँ से फ्लो करेगा, शॉर्ट सर्किट पाथ से फ्लो करेगा, यहाँ से नहीं करेगा। शॉर्ट सर्किट पाथ क्यों है, क्योंकि diode is in forward bias और फॉरवर्ड बायस में डायोड जो है उसको क्या बोलते हैं, वो that will work as a short circuit. तो it means क्या होगा, आपको आउटपुट पाथ के अंदर, जो आउटपुट सर्किट के अंदर जहाँ से आप आउटपुट ले रहे हैं, इसके अंदर आपको आउटपुट नहीं मिलेगी, यहाँ आपको कोई पोटेंशियल नहीं दिखेगा। ये यदि आप यहाँ मल्टीमीटर लगा के दिखाओ देखोगे तो आपको यहाँ कोई भी पोटेंशियल नहीं शो करेगा, इसमें कोई करंट नहीं फ्लो कर रहा, it means ये जो एंड है, ये जो चीज़ें हैं, ये जो पार्ट है वो डेड है, इसके अंदर कोई आउटपुट आएगी नहीं। तो it means यहाँ पर जो आप शो कर रहे हैं, आप इसके अंदर यहाँ जो शो कर रहे हैं, it it will remain zero, zero रहेगा ये। Is it clear? ये ज़ीरो रहेगा। अब देखिए, अब थोड़ा हम अलग करते हैं। ये एक केस तो हो गया। ये जो केस था इसके अंदर हमने एक स्टैंडर्ड केस लिया था नेगेटिव Shunt क्लिपर का। इसके अंदर हमने कोई बाइसिंग वोल्टेज यूज़ नहीं की थी, कोई बाइसिंग नहीं कर रखी हमने, हमने जस्ट इनपुट दे रखी है और उस इनपुट के अकॉर्डिंग ही हम देख रहे हैं कि आउटपुट क्या होगी। अब हम यदि यहाँ कोई बाइसिंग वोल्टेज लगा दें तो क्या होगा, बाइसिंग वोल्टेज लगाने से क्या होगा, देखिए यहाँ पर मैं एक बाइसिंग वोल्टेज लगा देता हूँ। और बाइसिंग का काम क्या होता है, या तो वो डायोड को रिवर्स बायस करता है या फॉरवर्ड बायस करेगा। तो मैं सबसे पहले क्या करता हूँ कि बाइसिंग वोल्टेज कैसे लगाता हूँ कि जो इसको रिवर्स बायस करेगी वो लगाता हूँ। ठीक है, रिवर्स बायस करते हुए एक बाइसिंग वोल्टेज लगा दी मैंने, और ये वोल्टेज है V। Suppose करो ये V जो है वो 5 वोल्ट है, सपोज करो this is 5 volt, और जो VM है ये पीक वैल्यू वो 10 वोल्ट तक जा रहा है, और ये इधर जो जा रहा है वो माइनस टेन तक जा रहा है। ठीक है, अब अब देखिए, अब मैं दोबारा से पॉजिटिव साइकिल का केस लेता हूँ, पॉजिटिव हाफ साइकिल का लेता हूँ केस। जब ये साइकिल अंदर जा रहा है तब क्या होगा, अब देखिए ये इसको रिवर्स बना रहा है, ये भी इसको रिवर्स बना रहे हैं, दोनों इसको रिवर्स बना रहे हैं, तो ये कंडक्ट नहीं करेगा। ये कंडक्ट नहीं कर रहा तो it means क्या है, करंट जो है वो कहाँ से फ्लो करेगा, यहाँ से फ्लो करेगा। करंट कहाँ से फ्लो कर रहा है, यहाँ से। और कितना, कितना वोल्टेज का कंट्रीब्यूशन होगा उसके अंदर देखिए। अब क्वेश्चन ये आता है कि दो बैटरीज लगी हुई है तो इसमें आउटपुट कितनी आएगी, आउटपुट किस टाइम में कितनी आउटपुट आएगी, अब ये सोचने वाली बात है। ये फर्स्ट केस था, अब हम सेकंड केस पे हैं इस टाइम। तो ये ज़ीरो लेवल, ये ज़ीरो लेवल। तो अब बात ये आती है कि इसके अंदर यहाँ आउटपुट अब कितनी आएगी, इसके अंदर जो वोल्टेज लेवल होगा वो कितना होगा। देखिए ये तो पॉजिटिव प्लस माइनस है, ये यहाँ से करंट फ्लो नहीं कर सकता तो करंट यहाँ से फ्लो करेगा, ठीक है। लेकिन साथ में क्या एक बैटरी ये भी लगी हुई है, क्या इस बैटरी का करंट ऐसे फ्लो कर पाएगा? सोच के देखिए, क्या इस बैटरी का, क्योंकि करंट हमेशा फ्लो करता है positive terminal of battery to negative terminal of battery, तो क्या ये करंट ऐसे फ्लो कर पाएगा? नहीं कर पाएगा, because ये जो पाथ बन रहा है ये डायोड के रिवर्स में बन रहा है, तो इसलिए करंट ऐसे भी फ्लो नहीं कर पाएगा। तो it means आपका करंट क्या होगा उस टाइम, आपकी, आपका करंट जो होगा वो सिर्फ इस बैटरी के कारण होगा, इस सोर्स के कारण होगा, इस सोर्स के कारण इसमें कोई करंट नहीं होगा। It means आपको जो आउटपुट मिलेगी, जो आउटपुट आपको मिलेगी वो कैसी आउटपुट होगी, देखिए Positive half cycle में आपको कंप्लीट वी एम तक ही वोल्टेज मिलेगी, वी एम तक, ठीक है। ये जो वोल्टेज मिलेगी वी एम तक मिलेगी, जैसा हमने अभी डिस्कस किया। ये लेवल कितना होगा, V M. Positive half cycle में सिर्फ इसके कारण करंट फ्लो करेगा, इसके कारण कोई करंट फ्लो नहीं करेगा। आगे बात करेंगे अभी नेगेटिव के अंदर क्या होने वाला है। तो Positive हाफ साइकिल में आपको सिर्फ जो वोल्ट शेप मिलेगी वो यही मिलेगी जो यहाँ थी। मैं free hand drive, free hand में, अ, इसको ड्रॉ कर रहा हूँ, तो इसलिए थोड़ा सा शेप में डिफरेंस आ सकता है, तो उसको, अम, माइंड मत करना। तो बस आप समझ लो जो मैं बताना चाह रहा हूँ उसको समझिए। लास्ट में मैं आपको पूरी वेव फॉर्म्स दिखा दूँगा, जो, अ, प्रिंटेड वेव फॉर्म्स है वो शो कर दूँगा कि कैसे होगा। तो यहाँ देखिए ये वेव फॉर्म आ गई Positive हाफ साइकिल के लिए। अब नेगेटिव हाफ साइकिल के ऊपर चलते हैं। नेगेटिव हाफ साइकिल के अंदर जब चलेंगे तो ये Positive होगा और ये नेगेटिव होगा। It means negative half cycle आ गया। जब नेगेटिव हाफ साइकिल आएगा तो, तो ये जो वोल्टेज है ये इसको फॉरवर्ड बायस बना रही है। फॉरवर्ड बायस बना रही है, इसका मतलब इसको करंट को यहाँ से ऐसे फ्लो कर जाना चाहिए, लेकिन ये करंट फ्लो नहीं कर पाएगा। क्यों नहीं कर पाएगा? क्योंकि ये, ये जो बैटरी है ये इसको रिवर्स बायस बना रही है। सपोज करो ये 5 वोल्ट है और ये 10 वोल्ट पीक तक जाएगी, तो ये स्टार्ट होता है जीरो से। तो जब ये जीरो है उस टाइम ये रिवर्स बायस नहीं कर पाएगा, क्योंकि ये 5 वोल्ट ऑलरेडी इसको रिवर्स बायस कर रही है। सॉरी, जब ये जीरो है या 1 है, जब ये 1 है तो ये कंडक्ट इससे नहीं करेगा, कंडक्ट यहाँ से नहीं करेगा, because ये इसको रिवर्स बायस बना रहा है। इसको फॉरवर्ड बायस बनाने के लिए आपको जो वोल्टेज लगानी पड़ेगी वो इस वोल्टेज से ज़्यादा लगानी पड़ेगी। समझे ये चीज़ आप? यदि ये 5 वोल्ट है, सपोज करो ये 5 है, सपोज करो, तो आपको यहाँ जो वोल्टेज लगानी पड़ेगी, जो लेवल देना पड़ेगा इसको फॉरवर्ड बायस बनाने के लिए, वो 5 वोल्ट से ज़्यादा देना पड़ेगा। आप एक बार इस, आप एक बार ना इस, इस पोर्शन को छिपा लीजिए अपने हाथ से, इस सारे पोर्शन को छिपा लीजिए, सिर्फ ये लूप देखिए आप। अब यदि ये 5 वोल्ट लगी हुई है तो अब ये इसको एज ए एक सर्किट की फॉर्म में देखिए कि एक सोर्स ये है, एक सोर्स ये है। ये फॉरवर्ड बायस में तब बनेगा जब ये बैटरी इससे बड़ी है या जब ये सोर्स इससे बड़ा है। It means 5 volt तक, जब तक ये 5 वोल्ट ना पहुँच जाए तब तक ये फॉरवर्ड बायस में नहीं आएगा, रिवर्स बायस में रहेगा। और रिवर्स बायस में रहने का मतलब क्या है कि करंट इसके थ्रू फ्लो, फ्लो करेगा, लेकिन करंट की डायरेक्शन अपोजिट होगी। करंट अब इस डायरेक्शन में फ्लो करेगा, इस डायरेक्शन में, ऐसे इस डायरेक्शन में। तो करंट की डायरेक्शन हम कहते हैं कि करंट की डायरेक्शन अब अपोजिट हो जाएगी। <clears throat> Current की डायरेक्शन जो होगी that will be करंट की डायरेक्शन जो होगी वो अब ये होगी। तो वो करंट की डायरेक्शन मैंने Positive मानी थी, तो ये करंट की डायरेक्शन नेगेटिव है। करंट नेगेटिव में फ्लो करेगा, लेकिन कब तक फ्लो करेगा? जब तक कि ये 5 वोल्ट ना हो जाए। लेकिन 5 वोल्ट होने के बाद क्या आउटपुट ज़ीरो हो जाएगी? सोच के देखिए, क्या आउटपुट ज़ीरो हो जाएगी? आउटपुट ज़ीरो नहीं होगी, आउटपुट ज़ीरो नहीं होगी। यहाँ से सिर्फ वो वोल्टेज फ्लो करेगी, उतना ही करंट फ्लो करेगा जितना ये एक्सेस ऑफ 5 होगा। 5 वोल्ट तक का, ये 10 तक जाएगा ना, तो 5 वोल्ट तक का जो करंट के कारण जो करंट है, दो सोर्स हो गए ना, एक सोर्स ये है, एक सोर्स ये है। यदि आपको ऐसे समझना आए तो आप क्या करोगे, सुपर पोजिशन थ्योरम लगा के समझ लेना इसको, कि एक बार ये सोर्स लगा लिया, एक बार ये सोर्स, आपको ये पता लग जाएगा यहाँ करंट कितना आएगा। तो आप ये देखिए यहाँ करंट फ्लो करेगा, करता रहेगा। ऐसा नहीं है कि ये 6 वोल्ट हो गया तो यहाँ करंट फ्लो करना, ये, ये कंडक्ट करना स्टार्ट कर देगा और उसके बाद यहाँ आउटपुट में करंट नहीं आएगा। आउटपुट में करंट यहाँ आएगा, कितना आएगा, जित कितना आएगा, 5 वोल्ट तक का तो यहाँ आता रहेगा, 5 से अबोव जो जाएगा तो उसके कारण जो करंट फ्लो करेगा वो यहाँ शॉर्ट सर्किट पाथ से चला जाएगा। 6 वोल्ट माइनस फाइव, वन वोल्ट आया, 1 वोल्ट के कारण जो करंट हुआ वो इधर से जाएगा, बाकी जो 5 वोल्ट के कारण जो करंट होगा वो इधर से फ्लो करेगा। ठीक है, तो मीन्स आप ये, ये कह सकते हैं जो करंट है वो डिवाइड हो जाएगा इस पाथ में और इस पाथ में। तो आप ये कह सकते हैं कि यहाँ से करंट फ्लो करेगा और कैसे ऐसे इंक्रीज करेगा, उसको यहाँ तक आना चाहिए था लेकिन वो यहाँ तक ना आके इस तरीके से रहेगा और यहाँ से फिर दोबारा से ज़ीरो हो जाएगा वो। ठीक है, अगेन वो ज़ीरो हो जाएगा। तो ये जो लेवल है ना, ये जो लेवल है यहाँ पर, वो लेवल कितना है, this level is, this level is V. ये वी लेवल तक ही जाएगा, वी लेवल से आगे नहीं बढ़ेगा, ये वी लेवल पे जाके रुक जाएगा ये। ठीक है, अ, क्योंकि वी लेवल के बाद ये कंडक्ट करना स्टार्ट कर देता है तो उस लेवल की आगे की जो वोल्टेज है वो यहाँ से पास हो जाएगी। तो ये हो गए दोनों साइकिल, Positive हाफ साइकिल और नेगेटिव हाफ साइकिल। ये 6 7 8 9 10 हमेशा यही रहेगा। तो ये Positive और नेगेटिव हाफ साइकिल दोनों हो गए। अब, अब हम थर्ड केस लेते हैं। ठीक है, थर्ड केस क्या है? थर्ड केस तब है जब मैं यहाँ जो बायसिंग वोल्टेज है इसको मैं अपोजिट कर देता हूँ। ठीक है, बायसिंग वोल्टेज क्या हो गया अब, ये पहले इसको रिवर्स बायस बना रही थी, अब इसको फॉरवर्ड बायस बना रही है। ठीक है, और ये जो है ये प्लस और ये माइनस, ठीक है, ये प्लस और माइनस। नहीं, पह, पहले हम ये लेते हैं, Positive हाफ साइकिल लेते हैं, सॉरी, पहले हम Positive हाफ साइकिल लेते हैं, ये प्लस और ये माइनस, ठीक है। हम नया केस कर रहे हैं, न्यू केस कर रहे हैं। तो Positive हाफ साइकिल के अंदर क्या होगा, देखिए ये जब जीरो है, ये देखिए ये तो स्लोली इंक्रीज होगा, ये जब जीरो है तो तब भी ये फॉरवर्ड बायस है, जब ये वन है तब भी ये फॉरवर्ड बायस है, जब ये टू है तब भी ये फॉरवर्ड बायस है, जब ये थ्री है तब भी फॉरवर्ड बायस है, ठीक है। तो आप ये देखिए कि यहाँ यदि ये फाइव वोल्ट है, सपोज करो ये फाइव वोल्ट है, तो इसके कारण तो यहाँ करंट फ्लो करता ही रहेगा, इसके कारण तो यहाँ करंट फ्लो करता ही रहेगा, हमेशा करता रहेगा। जब ये जीरो है तब भी करंट फ्लो करता रहेगा। It means five volt तो आपको आउटपुट में हमेशा मिलेगी, फाइव वोल्ट तो आपको आउटपुट में हमेशा मिलेगी। सपोज करो ये फाइव वोल्ट का लेवल है तो फाइव वोल्ट आपको हमेशा मिलेगी आउटपुट में। और उसके बाद क्या है कि फर्दर अब देखिए जब जीरो हुआ से वन हुआ, फिर टू हुआ, थ्री हुआ, फोर हुआ, फाइव हुआ, फाइव के बाद ये सिक्स वोल्ट हुआ, सेवन वोल्ट हुआ, एट वोल्ट हुआ, नाइन वोल्ट हुआ, टेन वोल्ट हुआ। अब ये देखिए ये सोर्स और ये सोर्स दोनों पैरेलल में है, और पैरेलल में जब सोर्स होते हैं, वोल्टेज सोर्स होते हैं, तो याद कीजिए आपने पढ़ा होगा शायद ट्वेल्थ क्लास में, ठीक है, या फर्स्ट ईयर में पढ़ा होगा, इलेक्ट्रिकल टेक्नोलॉजी जब आपने पढ़ी थी तो उसमें आपने पढ़ा होगा पैरेलल जब वोल्टेज सोर्स लगते हैं तो उनकी वोल्टेज एडअप नहीं होती, करंट एडअप हो जाता है लेकिन वोल्टेज एडअप नहीं होती, वोल्टेज ऐड नहीं होती। तो वोल्टेज ऐड नहीं होगी, it means जब ये जब तक ये फाइव से छोटा है तब तक तो फाइव वोल्ट फ्लो कर, फाइव वोल्ट पोटेंशियल रहेगा आउटपुट में, और जब ये इससे ज़्यादा हो जाएगा, जब ये वोल्टेज इसको डोमिनेट करेगी, जब ये इससे ज़्यादा हो जाएगा, मतलब डोमिनेट नहीं वर्ड बोलूँगा, क्यों डोमिनेट क्यों नहीं बोलूँगा, because दोनों एक दूसरे के हैंड टू हैंड काम कर रहे हैं, एक दूसरे के साथ मिलके काम कर रहे हैं, अपोजिट में काम नहीं कर रहे, अगेंस्ट में काम नहीं कर रहे, दोनों एक दूसरे के, एक दूसरे के हैंड टू हैंड काम कर रहे हैं। जब ये एक दूसरे के हैंड टू हैंड काम कर रहे हैं तो देखिए जब ये इससे ज़्यादा हो जाएगी तो ये सिक्स वोल्ट आउटपुट में आएगा, जब ये सेवन हो जाएगा तो सेवन वोल्ट आउटपुट में आएगा, जब एट होगा तो एट वोल्ट आएगा। तो आपको जो मिलेगा आउटपुट में शेप ऐसी मिलेगी। ये थोड़ी वेव शेप बड़ी होगी, थोड़ा छोटा कर देता हूँ इसको, because five volt level तक तो वो यहाँ पहुँच ही गया था। उसके बाद क्या होगा, दोबारा से ये इंक्रीज करके टेन वोल्ट तक इंक्रीज करके ये टेन वोल्ट हो गया था, वी एम तक, वी एम तक पहुँचे और उसके बाद से फिर ये डिक्रीज करना शुरू किया और जैसे ही ये फाइव वोल्ट से नीचे आएगा तो उसके बाद क्या है कि इस बैटरी के कारण आउटपुट आपको मिलनी शुरू हो जाएगी और वो आउटपुट, या आप एक चीज़ और कह सकते हैं कि आपको इतनी आउटपुट तो मिलेगी ही मिलेगी, इतनी आउटपुट तो आपको मिलेगी ही मिलेगी, लेकिन जैसे ही ये वोल्ट फाइव वोल्ट से अब वो हुआ तो एक ये लूप बन जाएगा, अब एक ये फाइव से टेन वोल्ट तक का एक पीक आएगा यहाँ, ठीक है। ये बात होगी Positive हाफ साइकिल की। अब देखिए नेगेटिव हाफ साइकिल में क्या होगा, नेगेटिव हाफ साइकिल के अंदर ये आपका प्लस, ये आपका माइनस। अब देखिए ये जो वोल्टेज है, ये, ये करंट यहाँ से फ्लो करेगा, ये करंट कहाँ से फ्लो करेगा, इस पाथ को फॉलो करेगा, इस पाथ को नहीं फॉलो करेगा ये। ये जो इस पहले इस बैटरी को देखो, इसको भूल जाओ एक बार, इस बैटरी के कारण जो करंट फ्लो करेगा वो इस पाथ को फॉलो करेगा, because this is short circuit path. क्यों शॉर्ट सर्किट है? क्योंकि ये, ये भी इसको फॉरवर्ड बायस बना रही है, फॉरवर्ड बायस बना रही है तो ये शॉर्ट सर्किट है, शॉर्ट सर्किट है तो ये इसको फॉलो करेगा, इसको फॉलो नहीं करेगा। जब शॉर्ट सर्किट पाथ मिल रहा है तो रेजिस्टेंस के थ्रू नहीं पास होगा, ठीक है। अब देखिए, अब इस सोर्स को एक बार भूल जाओ, इस सोर्स को देखिए, जब ये सोर्स लगा हुआ है तो वो करंट यहाँ से भी फ्लो करेगा और यहाँ से भी, दोनों तरफ से फ्लो करेगा करंट। तो या आप ये कह सकते हो जो आउटपुट में आपको वोल्टेज मिलेगी वो क्या मिलेगी, जो करंट फ्लो कर रहा है वो, वो Positive डायरेक्शन में ही कर रहा है, या आपको जो वोल्टेज मिलेगी वो क्या मिलेगी, फाइव वोल्ट, फाइव वोल्ट आपको मिलती रहेगी Positive. इसको, इसको समझने का एक और तरीका भी है कि आउटपुट में वो वोल्टेज उतनी ही मिलती है जितनी वोल्टेज यहाँ लगी हो, या जितनी इसके अक्रॉस ड्रॉप हो रही है, जितनी इसके अक्रॉस वोल्टेज ड्रॉप हो रहा है वो उतना ही आउटपुट में वोल्टेज मिलेगी। याद कीजिए जब मैंने ये बैटरी नहीं लगाई थी और यहाँ पे ये किया था तो सारा करंट यहाँ से फ्लो कर गया था और ये शॉर्ट सर्किट था, तो शॉर्ट सर्किट में कोई पोटेंशियल ड्रॉप होता ही नहीं। तो आउटपुट में देखिए यहाँ जब मैंने कोई, जब ये बैटरी नहीं लगाई थी और जब इस अकेला डायोड था तो क्या था कि सारा करंट यहाँ से फ्लो कर गया था, करंट तो फ्लो कर गया था लेकिन यहाँ कोई ड्रॉप नहीं हुआ था क्योंकि यहाँ शॉर्ट सर्किट पाथ है। शॉर्ट सर्किट पाथ में कोई करंट पोटेंशियल ड्रॉप नहीं होता, ड्रॉप नहीं होता तो क्या होगा, आउटपुट में जीरो मिलेगा। तो याद रखिए जब कोई पैरेलल आर्म्स होती हैं उसके अंदर क्या होता है कि जो ड्रॉप यहाँ होगा वही, वही आपको यहाँ मिलेगा आउटपुट में, जो जितना ड्रॉप यहाँ हो रहा है उतना आउटपुट में मिलेगा। तो अब ये जब वोल्टेज लगा रखी है मैंने तो ये वोल्टेज इन दोनों के अक्रॉस अपीयर होगी, तो इसका मतलब वो यहाँ भी मिलेगी। तो it means आप डायरेक्टली कह सकते हैं कि यहाँ वोल्टेज चाहे इसका कुछ भी लेवल रहा हो, लेकिन ये throughout the, throughout the positive half और थ्रू आउट the negative half आपको इतना लेवल तो फाइव वोल्ट का लेवल तो मिलता ही रहेगा।
ठीक है, तो ये मैंने Positive हाफ और नेगेटिव हाफ दोनों के लिए बता दिया कि क्या आउटपुट होंगी इसकी। अब ये हमने नेगेटिव, अ, Shunt क्लिपर किया था, अब Positive Shunt क्लिपर करते हैं, लगभग सेम लाइन पे ही है, तो जल्दी से उसको ख़त्म करते हैं। मैं एक बार डायग्राम बना के फिर आपको एक्सप्लेन करता हूँ। देखिए अब Positive Shunt क्लिपर देखते हैं। Positive Shunt क्लिपर जब करेंगे तो यहाँ देखिए इसकी डायरेक्शन हमने चेंज कर दी है और ये स्टैंडर्ड, अ, Positive Shunt क्लिपर है। इसके अंदर क्या किया हमने, अ, इधर से वेव फॉर्म दी है, हमने इनपुट वेव फॉर्म दी है जैसे पहले दे रहे थे। और Positive हाफ साइकिल की मैं बात करता हूँ। Positive हाफ साइकिल के अंदर क्या होगा कि ये प्लस ये माइनस। अब देखिए करंट फ्लो इसके अंदर Positive हाफ साइकिल में क्या करेगा, यहाँ से ऐसे फॉरवर्ड बायस बना रहा है इसको, तो Positive हाफ साइकिल के अंदर जो करंट होगा वो यहाँ से फ्लो कर जाएगा सारा, यहाँ कोई करंट नहीं जाएगा। यहाँ, अ, it will work as a short circuit, ये जो है ये शॉर्ट सर्किट की तरह वर्क करेगा, तो करंट सारा कहाँ से फ्लो करेगा, यहाँ से, इस पाथ के थ्रू फ्लो करेगा, इस रेजिस्टेंस के थ्रू करंट फ्लो नहीं करेगा। रेजिस्टेंस के थ्रू करंट फ्लो नहीं करेगा तो आउटपुट में कुछ वो कोई वोल्टेज नहीं मिलेगी। तो आप ये कह सकते हैं कि इसके अंदर <clears throat> first case ले रहे हैं अभी हम कि जो इसके अंदर आउटपुट वेव फॉर्म होगी for the Positive half cycle वो क्या होगा, that will remain zero, वो जीरो रहेगा। ठीक है, वो क्या जीरो रख दिया मैंने, हम्म, इसको, ठीक है, it will remain zero. उसके बाद देखिए क्या होगा, जब नेगेटिव हाफ साइकिल आएगा तो क्या होगा, ये माइनस और minus plus negative half cycle आ गया। नेगेटिव हाफ साइकिल में क्या होगा, ये अब रिवर्स बायस में होगा, रिवर्स बायस में होगा तो इसमें करंट फ्लो नहीं करेगा, इसमें करंट फ्लो नहीं करेगा तो सारा करंट कहाँ से फ्लो करेगा, यहाँ से। और जब यहाँ से करंट फ्लो करेगा तो आपको आउटपुट में वोल्टेज मिलेगी, कितना, कितनी मिलेगी, जितनी वोल्टेज ये है उतनी मिलेगी। तो आप यहाँ देखिए आउटपुट के अंदर आपको पूरी वेवफॉर्म, कंप्लीट वेवफॉर्म मिलेगी आउटपुट में, ये वेवफॉर्म मिल गई आपको। और इसका लेवल क्या होगा, इसका लेवल होगा माइनस ऑफ वी एम। कितना लेवल होगा, माइनस ऑफ वी एम। <clears throat> Minus क्यों लिख दिया, ये जस्ट ये है कि उस टाइम करंट की डायरेक्शन अपोजिट होगी। करंट की डायरेक्शन के ऊपर ही डिपेंड करता है कि आपकी आउटपुट Positive कंसिडर होगी या नेगेटिव कंसिडर होगी। करंट की डायरेक्शन मैंने आपको ऊपर की साइड ली है, इसमें नीचे से ऊपर ली है तो उसको नेगेटिव मानना है, ऊपर से नीचे ली है तो उसको Positive मानना है। ठीक है, <clears throat> अब सेकंड केस लीजिए। सेकंड केस के अंदर अब सेकंड और थर्ड केस में मैं इसमें बायसिंग वोल्टेज लगाऊँगा। वो बायसिंग वोल्टेज आइदर इसको फॉरवर्ड बायस करेगी या रिवर्स बायस करेगी। सबसे पहले मैंने इसको रिवर्स बायस बना लिया। डायोड को ये वोल्टेज जो लगा रखी है मैंने, ये बायसिंग वोल्टेज लगा रखी है, रिवर्स बायस कर रही है। और फिर से अगेन मैंने इसको पहले Positive हाफ साइकिल की बात करता हूँ। जब Positive <clears throat> हाफ साइकिल होगा तो देखिए ये जो वोल्टेज है, ये वोल्टेज इसको फॉरवर्ड बायस बना रही है, लेकिन ये वोल्टेज इसको रिवर्स बायस भी बना रही है। ये वोल्टेज तो इसको फॉरवर्ड बना रही है, लेकिन ये रिवर्स बना रही है। It means क्या हुआ <clears throat> कि जब तक ये वोल्ट, ये वोल्टेज, जब तक ये वोल्टेज देखिए, ये इसको रिवर्स बायस बना रही है और ये जो वोल्टेज है सप्लाई वोल्टेज है, इसको फॉरवर्ड बायस बना रही है। ये वोल्टेज इंक्रीज करेगी zero volt to V M, ये जीरो से वी एम तक इंक्रीज करेगी। ये we constant है, जब तक ये वी को अप्रोच नहीं करेगी, V is less than V M, तो जब तक वी को अप्रोच नहीं करेगी तब तक इस पाथ में करंट फ्लो नहीं करेगा, करंट यहाँ से फ्लो करेगा इस पाथ के थ्रू, ठीक है। तो यहाँ से जब करंट फ्लो कर रहा है, जब इस पाथ में करंट फ्लो कर रहा है, तो इसके अंदर एक चीज़ है कि आपको आउटपुट के अंदर वोल्टेज मिलेगी। कितनी वोल्टेज मिलेगी? जैसे जैसे इंक्रीज़ करेगा उसके अकॉर्डिंग ही वोल्टेज मिलेगी, जैसे जैसे ये इंक्रीज़ करेगा उसके अकॉर्डिंग वोल्टेज मिलेगी। तो देखिए यहाँ पर मैं ड्रॉ करता हूँ किस लेवल तक की वोल्टेज मिलेगी, फाइव वोल्ट तक या वी वोल्ट तक। मैं वी लेवल लेता हूँ, वी को मैंने फाइव कंसिडर किया था, तो वी वोल्ट तक की आपको वोल्टेज मिलेगी। उसके बाद क्या हुआ, देखिए ये फाइव से सिक्स पे हुआ, सिक्स से सेवन पे हुआ। ये केस वही है जो पहले मैंने नेगेटिव Shunt क्लिपर के लिए बताए थे। तो जब ये चीज़ होगी तो करंट फिर यहाँ से फ्लो होना स्टार्ट हो जाएगा, लेकिन तो करंट उतना ही फ्लो होगा जितना इनका डिफरेंस है, उससे जो एक्स्ट्रा वोल्टेज है वही यहाँ करंट फ्लो करवा पाएगा। सपोज करो ये एट है, ये फाइव है, तो एट माइनस फाइव, तो थ्री वोल्ट जो है, थ्री वोल्ट पोटेंशियल के कारण ही यहाँ करंट फ्लो होगा, बाकी rest of the current will flow from here. तो आपको जो पोटेंशियल मिलता रहेगा आउटपुट में वो ये वी लेवल तक मिलता रहेगा। और उसके बाद क्या है कि जब ये डिक्रीज़ करेगा, अगेन इंक्रीज पीक पे जाके जब डिक्रीज़ करेगा तो क्या है ये इसके साथ ही डिक्रीज़ हो जाएगा।
ठीक है, because ये कंडक्ट करना, ये जो डायोड है ये कंडक्ट करना बंद कर देगा ज-, जैसे ही ये voltage, this, uh, supply voltage will become less than this biasing voltage. जब बायसिंग वोल्टेज से कम हो जाएगी तो क्या है कि ये कंडक्ट करना बंद कर देगा, बंद कर देगा, it means उस टाइम आउटपुट डिक्रीज होनी स्टार्ट हो जाएगी। उसके बाद जब हम, अ, नेगेटिव हाफ साइकिल में बात करेंगे तो नेगेटिव हाफ साइकिल के अंदर this is plus, this is minus, और यहाँ क्या होगा कि ये जो, अ, this, uh, voltage is making this reverse bias, और ये जो वोल्टेज है ये भी इसको रिवर्स बायस बना रही है, दोनों ही इसको रिवर्स बायस बना रहे हैं। It means ये कंडक्ट नहीं करेगा, ये कंडक्ट नहीं करेगा, या, या आप कह सकते हैं this will work as open circuit. ये ओपन सर्किट की तरह वर्क कर रहा है तो it means क्या है, the whole current will pass from here. तो आपको आउटपुट में क्या मिलेगा, आउटपुट में wave form, complete wave form मिलेगी आपको। इसका लेवल क्या होगा, its level will be minus of V M, V M volt तक ये लेवल जाएगा। ठीक है, तो पो-, ये मैं पहले अच्छे से समझा चुका हूँ, तो इस उसी लाइंस के ऊपर है। तो Positive हाफ साइकिल और नेगेटिव हाफ साइकिल दोनों के लिए बात कर ली। अब हम थर्ड केस की बात करते हैं। थर्ड केस के अंदर क्या होगा, जो बैटरी है वो इसको फॉरवर्ड बायस बना रही है। जो बैटरी है that is making this as a forward bias. और यहाँ देखिए Positive हाफ साइकिल की पहले बात करते हैं। जब Positive हाफ साइकिल होगा तब क्या होगा कि ये जो बैटरी है, ऐसे केस में मैंने आपको ये तो बताया था कि जब, अ, फॉरवर्ड बायस बनाएगा तो क्या होगा कि ये इतना करंट तो हमेशा इसमें फ्लो करता रहेगा। ये देखिए ये करंट तो हमेशा फ्लो कर रहा है, और <clears throat> जैसे करंट फ्लो कर रहा है उससे आपको ये पता लग रहा है कि जो आउटपुट होगी वो नेगेटिव, नेगेटिव में वी वोल्ट तो ज़रूर रहेगी, हमेशा रहेगी। नेगेटिव के अंदर वी वोल्ट तो हमेशा रहेगी, तो नेगेटिव के अंदर वी वोल्ट तो हमेशा ही रहेगी। लेकिन अब थोड़ा सा और बात कर लेते हैं, Positive हाफ साइकिल जब होगा तो उस टाइम क्या होगा, उस टाइम ये तो सारा यहाँ से पास कर जाएगा, इसका कोई कंट्रीब्यूशन आउटपुट के अंदर नहीं होगा। तो आउटपुट में जो कंट्रीब्यूशन होगा वो सिर्फ इस पोटेंशियल, अ, या वोल्टेज सोर्स का होगा, और ये वोल्टेज सोर्स आउटपुट में जो दे रहा है वो कितनी वोल्टेज दे रहा है, वी वोल्ट। तो वी वोल्ट आपको आउटपुट में मिलता रहेगा। कब तक मिलता रहेगा, जब तक कि ये Positive हाफ साइकिल में रहेगा, जब तक कि ये Positive हाफ रहेगा तो आपको वी वोल्ट आउटपुट में मिलता रहेगा। अब जब वोल्टेज पोलैरिटी चेंज होती है। जब नेगेटिव हाफ साइकिल आता है तो क्या होगा, ये आ गया negative half cycle. Negative half cycle आया तो क्या होगा, ये इसको रिवर्स बायस बना रहा है, ये इसको रिवर्स बायस बना रहा है, ये करंट यहाँ से फ्लो करेगा नहीं, ठीक है, ये यहाँ से फ्लो करेगा। लेकिन ये जो, ये जो वोल्टेज है ये इसको रिवर्स बायस बना रही है, ये इस जो वोल्टेज है वो इसको फॉरवर्ड बायस बना रही है। ये जो वोल्टेज है वो जीरो से लेकर वी एम तक जाएगी, सपोज करो जीरो से लेकर टेन वोल्ट तक जाएगी। जब ये जीरो से टेन, ये माइनस की बात कर रहे हैं, माइनस के अंदर जाएगी, ठीक है। और ये जो वोल्टेज ऑलरेडी लगी हुई है तो क्या होगा इसके अंदर, मैं आपको पहले ही बता चुका, प्लस और माइनस का फ़र्क इत-, सिर्फ इतना ही होता है करंट की डायरेक्शन का। हम माइनस करंट, माइनस साइन कब लगा देते हैं, जब करंट की डायरेक्शन एक कन्वेंशनल से अपोजिट होती है, तो तब हम माइनस साइन लगा देते हैं। तो क्या होगा कि इसके कारण, इस वोल्टेज के कारण यहाँ करंट नहीं जाएगा। अब ये सारी वोल्टेज, सारा जो करंट फ्लो करेगा इधर से करेगा, और इसके कारण भी इधर से ही कर रहे हैं। इस, it means दोनों एक दूसरे के हैंड टू हैंड काम कर रहे हैं, एक दूसरे के साथ मिलके काम कर रहे हैं। जब साथ मिलके काम कर रहे हैं तो जो आउटपुट आएगी वो दोनों के कारण आएगी। लेकिन एक चीज़ और याद रखना, पैरेलल में वोल्टेज ऐड अप नहीं होती, जो डोमिनेट करती है उसके अकॉर्डिंग ही आउटपुट वोल्टेज आ जाती है, जो ज़्यादा होती है उसके अकॉर्डिंग आउटपुट आ जाती है। तो आउटपुट जो आएगी वो क्या होगा, जब तक ये वोल्टेज, जब तक ये सोर्स वोल्टेज इससे कम रहेगी तब तक आपको आउटपुट के अंदर कोई भी सिग्नल नहीं मिलेगा। सॉरी सॉरी जब इसके कारण कोई भी सिग्नल नहीं मिलेगा, जब तक ये वोल्टेज इससे कम रहेगी तो क्या होगा, आपको जो आउटपुट है वो इसके कारण ही मिलेगी मेनली। देखो ये आपको जो लूप है वो दिखाई नहीं देगा, कहने का मतलब ये है, कहने का मीनिंग ये है इस टाइप का लूप आपको नहीं दिखेगा जब तक ये वोल्टेज, जब तक ये सोर्स वोल्टेज इस बायसिंग वोल्टेज से कम है। करंट में कंट्रीब्यूशन रहेगा, करंट में इसके कारण भी करंट फ्लो हो रहा है, इसके कारण भी, लेकिन मैं वेव शेप की बात कर रहा हूँ, इस वेव शेप का इसके अंदर आउटपुट के अंदर आपको कोई दिखेगा नहीं, शेप नहीं दिखेगी वो, ठीक है। तो क्या होगा कि ये वोल्टेज यहाँ से यहाँ तक इतनी रहेगी जब तक ये वी लेवल ना अचीव कर ले, और उसके बाद जब ये, जब ये वोल्टेज वी लेवल से ज़्यादा हो जाए, V level means five volt, five level volt से ज़्यादा हो जाएगा, तो ये आउटपुट आपको आउटपुट में, ये जो इनपुट सिग्नल है, ये जो नेगेटिव हाफ साइकिल है, वो आपको आउटपुट में अपीयर होना स्टार्ट हो जाएगा when this will cross the level of V volt. तो आपको आउटपुट में ये वोल्टेज दिखनी स्टार्ट हो जाएगी। तो आउटपुट में आपको ऐसे दिखेगी, ये थोड़ा छोटा बन गया, इसको थोड़ा सा बढ़ा देते हैं, ठीक है, ये इंक्रीज हो गई ऐसे। और उसके बाद क्या होगा कि जब दोबारा से जब ये लेवल नीचे जाने लगेगा, ये लेवल नीचे जाने लगेगा तो फाइव वोल्ट तक जब दोबारा पहुंचेगा तो उसके बाद से फिर आगे ये एक कांस्टेंट लेवल अचीव कर लेगा। फिर से फिर से आपको इसका इफेक्ट आउटपुट वेवफॉर्म में नहीं दिखेगा। ठीक है, तो इसका इफेक्ट आउटपुट वेवफॉर्म में तभी दिखेगा when this voltage is greater than this. Otherwise आपको throughout the throughout the positive cycle and negative cycle आपको जो आउटपुट मिलेगी वो यहाँ मिलेगी, नेगेटिव के अंदर ये वोल्टेज अपीयर होगी। वी लेवल है, ये मैग्नीट्यूड लिखा है मैंने सिर्फ, ये माइनस we आप इसको कह सकते हैं। तो ये इस तरीके से अपीयर होता है। ठीक है, तो यहाँ आपको मैंने ये सब बता दिया, पॉजिटिव और और नेगेटिव Shunt क्लिपर। एक वेव एक और होती है वेवफॉर्म, उसके अंदर क्या होता है, एक डायग्राम और बता देता हूँ आपको। उसके अंदर क्या होगा, अभी मैं बना के दिखाता हूँ। अब जो मैं आपको बता रहा हूँ Positive नेगेटिव Shunt क्लिपर है, इसमें पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों ही क्लिपिंग होंगी। ठीक है, और कैसे होंगी देखिए, ये ये केस जो मैंने ड्रॉ किया है अभी, ये जो केस है, ये ये वाला केस ये है। अब इसके अंदर मैं थोड़ा सा मॉडिफिकेशन और कर देता हूँ। पिछले केसेस पे आ जाइए, इससे पहले जो मैंने बताया था उसके अंदर क्या था, अब ये पॉजिटिव क्लिपर था, नेगेटिव Clippers पे आ जाइए तो नेगेटिव Clippers के अंदर क्या था, यहाँ मैंने ऐसे डायोड लगाया था और इसके अंदर इसको रिवर्स बायस करता हुआ <clears throat> मैं ये बैटरी लगा दी मैंने। ठीक है, रिकॉल कीजिए आप, इससे पहले जब नेगेटिव Shunt क्लिपर बताया था तो रिकॉल कीजिए उसके अंदर वेवफॉर्म कैसी थी वो रिकॉल कीजिए। अब इन सबको भूल जाइए आप, सिर्फ आप इसको ध्यान दीजिए, सिर्फ आप इसके ऊपर ध्यान दीजिए, सिर्फ आपने इसको देखना है, इस केस को देखना है और किसी केस को नहीं देखना आपने। ठीक है, तो क्या होगा अब, क्या जब पॉजिटिव हाफ साइकिल आया तो वेव शेप ऐसी आ गई, जब नेगेटिव हाफ साइकिल आया तो तो वेव शेप दूसरी आ जाएगी। वो वो वेव शेप कैसी होगी देखिए, वो नेगेटिव क्लिपर को सोचिए। अब नेगेटिव क्लिपर जब आपने किया था तो यहाँ वेव फॉर्म कैसी आई थी, यहाँ वेव फॉर्म ऐसी आई थी, याद कीजिए आप। ठीक है, तो ये ये वेव फॉर्म क्या होगी, दोनों तरफ से क्लिप हो जाएगी, पॉजिटिव साइड से भी और नेगेटिव साइड से भी। थोड़ा सा इसको अच्छे से ड्रॉ कर देता हूँ, ये यहाँ से मैंने कर दिया क्लिप और ठीक है। तो जब Positive हाफ साइकिल आया तो आप पॉजिटिव क्लिपर सोच के क्लिप कर दीजिए, नेगेटिव हाफ साइकिल आया तो ये क्लिप हो गया, क्योंकि Positive हाफ साइकिल जब आएगा तो क्या होगा, तो Positive हाफ साइकिल आएगा तो ये तो ये तो कंडक्ट करेगा ही नहीं, ठीक है। ये कंडक्ट करेगा, ये कंडक्ट कब करेगा, देखिए कब करेगा और कब नहीं करेगा। ये वी लेवल तक नहीं करेगा, उसके बाद करेगा कंडक्ट, तो आपको इतनी वेव फॉर्म मिल गई। जब नेगेटिव हाफ साइकिल आया तो, तो क्या होगा, यहाँ से ये इधर जाएगा और ये देखिए ये वोल्टेज ये तो कंडक्ट करेगा ही नहीं, ये कंडक्ट करेगा कब करेगा, जब तक ये लेवल, ये देखिए ये, ये तो कंडक्ट नेगेटिव हाफ साइकिल में कंडक्ट नहीं करेगा, ये कंडक्ट करेगा। और कब करेगा, जब तक कि ये लेवल, ये वोल्टेज लेवल, सप्लाई का वोल्टेज लेवल, इस लेवल को, इस वोल्टेज लेवल को, वी वोल्टेज लेवल को क्रॉस ना कर जाए, ठीक है। तो आपको नेगेटिव हाफ साइकिल मिल जाएगा क्लिप होके। तो यहाँ इसमें पॉजिटिव साइकिल भी क्लिप हुआ है, नेगेटिव साइकिल भी क्लिप हुआ है, इसलिए इसको बोलते हैं positive and negative shunt clipper, ठीक है। ये Clippers का टॉपिक ख़त्म होता है और इसके साथ ही मैं आपको क्या करता हूँ, एक बार इनका डायग्राम और दिखा देता हूँ अच्छे से बने हुए प्रिंटेड फॉर्म में। देखिए ये Clippers हैं और किस टाइप के Clippers हैं, सीरीज Clippers हैं, ये मैं सारे बता चुका हूँ। जस्ट एक बार आपको बुक का व्यू मिल जाए इसलिए मैं आपको दिखा रहा हूँ। देखिए ये सीरीज Clippers है सभी, वन बाई यहाँ इधर देखोगे आप तो पॉजिटिव टाइप के हैं, इधर देखोगे तो आप नेगेटिव टाइप के हैं। तो ये सीरीज क्लिपर हो गए। और उसके बाद क्या है, Shunt क्लिपर या Parallel Clippers, कुछ भी बोल लीजिए इसको। तो ये है Positive टाइप के और ये है नेगेटिव टाइप के Clippers. तो ये, और ये जो मैंने लास्ट में बताया था पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों को क्लिप करता है, तो Positive negative clippers. इसमें आप एक वोल्टेज को ज़्यादा रख दीजिए और एक वोल्टेज को कम रख दीजिए, तो क्या करेगा वो, एक जो क्लिपिंग होगी वो अलग डिफरेंट लेवल पे होगी, दूसरी क्लिपिंग डिफरेंट लेवल पे होगी। दोनों को सेम रख दिया तो दोनों की क्लिपिंग सेम लेवल पे होगी, ठीक है। तो ये आपका क्लिपर का टॉपिक ख़त्म हुआ। और दूसरा क्या, नेक्स्ट बात मैं जो बोलना चाहता हूँ, मेरे जो वीडियोस हैं, जो मेरे जो लेक्चर्स हैं, उसके अंदर मैं कोई बहुत हाई फाई टेक्नोलॉजी यूज़ नहीं करता। मेरा मोटिव सिर्फ यही रहता है कि स्टूडेंट्स को समझ आ जाए। तो मैं आपका फीडबैक ज़रूर चाहूँगा कि आपको चीज़ें समझ आ रही हैं नहीं आ रही। यदि आपको कहीं पे कोई प्रॉब्लम फेस कर रहे हो तो आप मुझे बता सकते हैं कि आपको कंसेप्ट क्लियर नहीं हो रहा, तो मैं उसको और अच्छे से एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा। Thank you. जय हिंद, जय भारत।